हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Alfiza technical mind में। हमेशा की तरह आज भी दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले Maruti Suzuki WagonR के fuse box diagram के बारे में। जैसे कि radiator फैन हो गया, अपना फ्यूल पंप की मोटर हो गई है, AC compressor relay, AC compressor fuse, इनके बारे में बात करेंगे आज के इस वीडियो में। Wagner के कंप्लीट fuse box की बात करेंगे। जैसे कि ये fuse box है जो आप देख पा रहे हैं, इसके यहाँ पर एक लॉक है। लॉक को अंगुली से दबाकर fuse box के कवर को बाहर निकाल ले और इसके अंदर छः रिले होती है और नौ fuse इसके अंदर टोटल होते हैं। जैसे कि ये जो इंडिकेट दे रहा है रेड कलर का, ये जो अपनी रिले है ये फ्रंट फॉग लाइट की रिले है। इसके बाद में आगे वाली जो रिले है ये हो गई अपनी स्टार्टर मोटर यानी कि सलफ की रिले। अगर सलफ काम नहीं करता है, fuse सही है, सलफ सही है, तो एक बार इस रिले को ज़रूर चेक कर ले। इसके बाद में आगे वाली रिले की बात करते हैं। तो ये हो गई अपनी एसी कंप्रेसर की रिले। जो एसी कंप्रेसर अगर काम नहीं करता है तो एक बार इस रिले को भी ज़रूर चेक कर लें। ये जो रिले है ये हो गया अपना आगे वाला जो रिले है, ये radiator फ़ैन का रिले है। अगर फ़ैन नहीं चल रहा है, गाड़ी हिट हो रही है, fuse सही है, तो एक बार इस रिले को चेंज करके ज़रूर देख ले। इसके बाद में आगे वाली ये जो रिले है जो इंडिकेट कर रहा है, ये हो गई अपनी एफ आई मैन, मतलब फ्यूल पंप पेट्रोल सप्लाई की रिले है। अगर पेट्रोल नहीं आ रहा है तो एक बार इस रिले को चेक करें। अगर आप कहीं सफ़र में चल रहे हो तब भी अपनी गाड़ी बंद हो गई, पेट्रोल नहीं आ रहा है, तो एक बार फिर भी इसे निकाल कर दोबारा लगाए। हो सकता है ये हिल जाने से भी कई बार पेट्रोल सप्लाई रुक जाती है और कार बंद हो जाती है। इससे आगे वाली जो रिले है ये भी पेट्रोल सप्लाई की रिले होती है। पेट्रोल के हर फंक्शन को यही सप्लाई देती है। अगर फिर भी पेट्रोल नहीं आता है तो एक बार इस रिले को चेक करें। अगर आप रास्ते में कहीं पे जा रहे हो फिर भी अगर ये रिले ख़राब हो गई, अब करना क्या है, तो आपको करना है कि इसे एसी वाली रिले को यहाँ से हटा के उसमें डाल देना है और इस ख़राब रिले को हटा दे या एसी वाले में पॉइंट में लगा दे। ये जो अपना 40 एम्पीयर का जो fuse है जहाँ पे सिंगल दे रहा है रेड कलर का, ये हो गया अपना power steering. अगर काम नहीं करता है तो एक बार इस fuse को ज़रूर चेक करें। उसके बाद में power steering की मॉड्यूल को चेक करें और फिर उसके बाद में मोटर को चेक करें। ये <clears throat> जो fuse है ये।
इग्निशन स्विच fuse है, जब अपन गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं उस वक्त मीटर में सभी लाइट अगर नहीं आती है तो इस fuse को चेक करें। ये स्विच ऑन के साथ लाइट आने का क्लस्टर मीटर fuse हो गया इग्निशन वाला। इसके बाद में ये जो 10 नंबर का जहाँ पर रेड कलर की बत्ती ब्लिंक कर रही है, 10 एम्पियर fuse है, ये हो गया अपना एसी कंप्रेसर सीपीआरएस, यानी कि एसी कंप्रेसर अगर ऑन नहीं होता है तो एक बार इस fuse को चेक करें, फिर रिले चेक करें, नहीं तो फिर गाड़ी में गैस की प्रॉब्लम हो सकती है। गैस के अलावा और भी कई कारण होते हैं, जैसे कोई वायरिंग कटा रहे, अगर स्विच काम नहीं करे, या फिर क्लच सेट भी ख़राब हो सकता है, इसी कारण भी एसी कंप्रेसर काम नहीं करता है। इसके बाद में आगे जो ये बत्ती ब्लिंक कर रही है ये हो गया अपना पंद्रह एम्पेयर, पंद्रह एम्पेयर हो गया फ्रंट फॉग। फॉग लाइट अगर काम नहीं करती है तो fuse fuse को चेक करें, अगर fuse सही है तो फिर फॉग लैम्प के बल्ब चेक करें, अगर बल्ब भी सही है तो फिर वायरिंग में तो है ही है झमेला, फिर तो वायरिंग चेक करनी पड़ेगी, आप नहीं कर सकते तो इलेक्ट्रिशियन से करवाना पड़ेगा। ये पंद्रह एम्पेयर जो ये फ्रंट फॉग लाइट का fuse. ये जो आगे तीस एम्पेयर का fuse है ये हो गया radiator फैन। अगर फैन नहीं काम कर रहा तो इस fuse को चेक करें, अगर fuse सही है तो फिर जो फैन की रिले बताई गई वीडियो में उस रिले को चेक कर ले। फैन मोटर का है, अगर गाड़ी टेम्परेचर लेती है तो एक बार इस fuse को ज़रूर चेक करें। इससे आगे जो ये पंद्रह एम्पेयर का जो fuse है ये हो गया अपना हेडलाइट, लेफ़्ट साइड की जो हेडलाइट है उसका fuse. अगर हेडलाइट लेफ़्ट साइड की काम नहीं कर रही है, राइट साइड की काम कर रही है तो इस fuse को चेक करें। इसके बाद में ये आगे वाला जो पंद्रह एम्पेयर का fuse है ये हो गया अपना headlight, right side, right side की हेडलाइट काम नहीं करती है, लेफ़्ट की पूरी तरह काम करती है तो इस fuse को चेक करें। उसके बाद में हेडलाइट के बल्ब को चेक करें। इसके बाद में ये जो आगे वाला तीस एम्पेयर का fuse है ये हो गया अपना स्टार्टर मोटर। स्टार्टर मोटर हो गया अपना सेल्फ। अगर गाड़ी क्रैंकिंग नहीं करती है, चाबी घुमाने पर गाड़ी का सेल्फ काम नहीं करता है तो इस fuse को ज़रूर चेक करें। इसके बाद में ये जो पंद्रह एम्पेयर का fuse है ये हो गया अपना F I main. F I मतलब फ्यूल पंप की जो मोटर है उसका fuse है। यहाँ से फ्यूल पंप की मोटर को सप्लाई जाती है। अगर फ्यूल पंप की मोटर काम नहीं कर रहा है, आगे पेट्रोल नहीं आ रहा है कार में, तो इस fuse को निकाल कर ज़रूर देख ले। सो आई होप दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक और शेयर करना। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। जब तक के लिए धन्यवाद।